नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों आज जो 12 जनवरी को Railway NTPC का एग्जाम कंडक्ट हुआ है दोनों पारियों में, तो इस वीडियो में देखने वाले हैं प्रथम पारी में पूछे गए 38 जीके के सवाल और सेकंड शिफ्ट में पूछे गए 37 एग्जैक्ट हूबहू सवाल कवर करेंगे। और जो भी सवाल होंगे वो आपके एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर होंगे, ताकि आने वाले शिफ्ट में जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम है हमेशा की तरह जो सवाल रिपीट होते हैं तो यहाँ से रिपीट होने की काफ़ी ज़्यादा संभावना है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो सबसे पहले देखने वाले हैं 12 जनवरी के सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके के क्वेश्चंस, उसके बाद देखेंगे प्रथम पारी में पूछे गए सवाल। सेकंड शिफ्ट में आज थोड़े जीके के टफ सवाल पूछे गए हैं, तो बने रहिएगा एंड तक। इसकी pdf फाइल आपको फर्स्ट प्लस सेकंड दोनों शिफ्टों के यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल हो जाएगी। जिन भी कैंडिडेट ने ज्वाइन नहीं किया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। और वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जिन भी कैंडिडेट का अभी एनटीपीसी का एग्जाम नहीं हुआ है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कीजिए। यहाँ से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपका कंसेप्ट कितना ही कवर क्यों न हो जाए, जब तक आप मॉक नहीं लगाएंगे तब तक आपके कहीं ना कहीं तैयारी अधूरी रह जाएगी, एग्जाम में सवाल मिस हो सकते हैं टाइम मैनेजमेंट के कारण। तो यहाँ पर नौ वर्ष पर टेक्स्ट बुक आपके लिए लेके आया एक धमाकेदार ऑफर है। इसमें आपके दो सौ निन्यानवे रुपये में और यहाँ से मिलने वाले आपको 100 प्लस एग्जाम्स के, जिसमें एनटीपीसी ग्रुप डी सारे एग्जाम के 12,000 plus mock test unlimited test attempt कर सकते हो। और इसमें भी यदि आप टीटीजी के कूपन कोड अप्लाई करोगे तो आपको एक्स्ट्रा तीस रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठा सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसमें एनटीपीसी के एक सौ बासठ प्लस, ग्रुप डी के एक सौ सत्तर प्लस टेस्ट हैं और साथ ही साथ यहाँ पर आप लाइव क्रैश कोर्स है ये भी ज्वाइन कर सकते हो मात्र तीन सौ उनचास में। इसमें इसमें भी टीटीजी की कूपन कोड से आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर कंटिन्यू कर लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं आज के बारह जनवरी के सेकेंड शिफ्ट में पूछे गए जीके के सवाल, उसके बाद कवर करेंगे प्रथम पारी के क्वेश्चंस। तो देखिए कि यहाँ पर सेकंड शिफ्ट में इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए सवाल सेंड कर सकते हो, इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना होगा। देखिएगा यहाँ पर पहले सवाल, और यहाँ पर सबसे पहले मैं कुछ टफ क्वेश्चंस कवर कर रहा हूँ। तो 2019 में किसे न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी जो एनबीएसए हैं इनके अध्यक्ष बनाया गया है, जो पूर्व में सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके ए के सिकरी को अपॉइंट किया गया है एनबीएसए के चेयरमैन, जो कि पूर्व में सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं। और बात करूं मैं ये न्यूज़ ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन, इसके अंतर्गत आता है ये न्यूज़ ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी है। तो अभी वर्तमान में न्यूज़ ब्रॉडकास्टर एसोसिएशन है, इनके प्रेसिडेंट अध्यक्ष कौन है? तो रजत शर्मा है। आपको पूछा था एनबीएसए के चेयरमैन कौन है जो पहले सुप्रीम कोर्ट के जज रह चुके हैं, तो ए के सिकरी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखिए, भारत आकर सत्रह सौ चौरानवे से अठारह सौ पंद्रह तक बंगाल चिकित्सा सेवा में किस अंग्रेज ने कार्य किया था? तो हो जाएगा आंसर आपका करेक्ट फ्रांसिस बुकानन ने। ये एक चिकित्सक थे जो बंगाल चिकित्सा सेवा में सत्रह सौ चौरानवे से लेकर अठारह सौ पंद्रह तक कार्यरत रहे हैं। एग्जैक्ट हूबहू डाटा के साथ यहाँ पर सवाल कवर कर रहा हूँ, तो जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम था ज़रूर बता दीजिएगा कि ये सारे सवाल आपके पूछे गए हैं और कितने अटेम्प्ट किए हैं। इन जीके में से आपके टोटल थर्टी एट में से कितने सही हो पा रहे हैं यहाँ से। अगला सवाल देखिएगा, 2019 में जलवायु कार्रवाई और आपदा तैयारी पर पांचवां Asia Pacific broadcasting union media शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित हुआ है? तो ये नेपाल में हुआ है, नेपाल के काठमांडू में 25 से 26 अप्रैल दो दिन हुआ है 2019 को। 2019 में जो जलवायु कार्रवाई और आपदा तैयारी का पांचवा सम्मेलन है ये नेपाल में आयोजित हुआ है। कौन सा आंदोलन है जिसका उद्देश्य सकारात्मक था, शांति के साथ शुरू हुआ है लेकिन बाद में ये हिंसा में कन्वर्ट हो जाएगा, अशांति फैल गई, तो ये आपका आंदोलन असहयोग आंदोलन हो जाएगा जो बिल्कुल शांति के साथ सकारात्मक उद्देश्य से स्टार्ट किया गया था। और बाद में आपको पता होना चाहिए चौरी चौरा कांड के कारण इस आंदोलन को महात्मा गांधी जी ने समाप्त किया था। बाईस यहाँ पर इक्कीस सिपाहियों की मृत्यु हो गई थी। और ये हुआ क्या कि जो चौरा चौरी है ये स्थान है गोरखपुर जिले में, तो यहाँ पर पुलिस ने जबरन एक जुलूस को रोकाना चाहा और इसके फलस्वरूप जो भीड़ थी, जनता क्रोधित थी, उन्होंने थानेदार और 21 सिपाहियों की मृत्यु हो गई थी, आग लगा दी थी वहाँ पर। और इस घटना के बाद गांधी जी ने यहाँ पर हिंसा होने के कारण बारदोली में हुई कांग्रेस की बैठक में असहयोग आंदोलन को 22 फरवरी 1922 को समाप्त करने का निर्णय लिया। अगला सवाल देखिएगा, इसका आंसर नहीं मिला है तो जिन भी कैंडिडेट को आंसर पता है तो कमेंट करके ज़रूर बता देना। काफ़ी टफ सवाल है कि कौन है जो 1802 से 1825 तक 23 वर्षों तक भारत में रहे और यहाँ पर उन्होंने आमजनों और जो भी दृश्य हैं उनकी पेंटिंग बनाई थी। तो इसका आंसर जिन भी कैंडिडेट को पता है ज़रूर बता देना कमेंट बॉक्स में। अगला सवाल देखिएगा, किस संगठन ने लीग ऑफ नेशंस का स्थान लिया है? तो यूनाइटेड नेशंस है, इसका पहले नाम था लीग ऑफ नेशंस, मतलब ये अलग संस्था थी लीग ऑफ नेशंस, उसके बाद ये यूनाइटेड नेशंस की स्थापना हुई है। तो लीग ऑफ नेशंस है, इसकी स्थापना 10 जनवरी 1920 को हुई थी और फिर ये 20 अप्रैल 1946 को ये डिजॉल्व हो गया। उसके बाद यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस की स्थापना की गई है। नेक्स्ट में देखिए यहाँ पर कौन सा सुप्रीम कोर्ट का जज इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन का चेयरपर्सन रह चुका है? तो ये वही सवाल दोबारा मैंने गलत राइट कर दिया यहाँ पर। तो ये दूसरा सवाल है, एनबीएसए वाला है, ये अलग है और ये नहीं पूछा गया था, दोबारा मैंने वेरीफाई किया तो पहला सवाल है वो पूछा गया था, ये आपके नहीं था तो मैं pdf से हटा दूंगा इसको। अगला सवाल देखिएगा, किस उपकरण की सहायता से पेड़ पौधों की वृद्धि की गणना की जाती है? तो क्रेस्कोग्राफ आपके ऑप्शन में था, करेक्ट हो जाएगा। इससे पौधों में वृद्धि को मापने के लिए एक उपकरण है और एक ये भी उपकरण है दोस्तों, ऑक्सीनोमीटर है, ये भी वनस्पति वृद्धि मापी उपकरण है। आपके ऑप्शन में क्रेस्कोग्राफ था तो ये करेक्ट हो जाएगा। और क्रेस्कोग्राफ का आविष्कार है वो बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में सर जगदीश चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। सबसे ज़्यादा बॉक्साइट का उत्पादन किस राज्य में होता है? तो सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट बॉक्साइट है, ये रिपीट हो रहा है सवाल, इससे पहले भी एनटीपीसी में आ चुका है और मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट में बहुत बार बताया है जो भी, तो ओडिशा में हो जाएगा। ओडिशा में जो होता है उसमें iron, manganese, chromite, nickel, bauxite, ये सभी में अग्रणी राज्य ओडिशा है। कॉपर है, कॉपर में मध्य प्रदेश अग्रणी हो जाएगा। सिल्वर चांदी में है राजस्थान, और गोल्ड में कौन सा राज्य? कर्नाटक एनटीपीसी में आ चुका है। डायमंड में मध्य प्रदेश है, यूरेनियम आंध्र प्रदेश, थोरियम केरला है और ये भी एनटीपीसी में आया हुआ सवाल है। कोल जो कोयला है उसकी रिजर्व में भंडार में तो झारखंड है और उत्पादन में कौन सा राज्य? छत्तीसगढ़। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाते हैं। उन्नीस में यू डबल एस आर की सहायता से किस इस्पात संयंत्र को स्थापित किया गया था? तो ये भिलाई इस्पात कारखाना है, ये भी अपने एक्स्ट्रा फैक्ट से आया है जो कि छत्तीसगढ़ में है और उन्नीस सौ उनसठ में यहाँ पर रशिया की सहायता से इस इस्पात संयंत्र को स्थापित किया गया था। और ये भारत का पहला इस्पात उत्पादक संयंत्र है जो कि रेलों का उत्पादन करता है। और दुर्गापुर इस्पात संयंत्र की बात करें तो ये पश्चिम बंगाल में है, राउरकेला इस्पात कारखाना उड़ीसा में, बोकारो इस्पात कारखाना झारखंड में है और बोकारो को भी रशिया सोवियत संघ के सहयोग से तीसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत स्थापित किया गया था। और फिर मैं बात करूं यहाँ पर इसको इस्पात कारखाना पश्चिम बंगाल में है, राउरकेला स्टील प्लांट है, ये जर्मनी के सहयोग से स्थापित हुआ है सेकेंड पंचवर्षीय योजना में। और चौथी पंचवर्षीय योजना में जो इस्पात कारखाने हैं ये सभी हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा, भारत पाकिस्तान के विभाजन का किस मुस्लिम नेता ने विरोध किया था? तो खान अब्दुल गफार खान उसमें ऑप्शन दिया गया था, करेक्ट हो जाएगा। और बाकी इन सभी मुस्लिम नेताओं ने विरोध किया था भारत पाकिस्तान की विभाजन का। जी ए डबल टी का फुल फॉर्म है, ये तो आपको पता ही होगा, मैंने ऑर्गेनाइजेशन वाली पीडीएफ में सारे कवर किए हैं, उसमें ये आ गया general agreement on tariff and trade है, और कल भी आया था उसमें बताया भी था मैंने जी ए डबल टी। तो ये साइन हुआ है जो 30 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, कहाँ पर? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट देखिए, आपके कंप्यूटर का पूछा गया था डॉट कॉम है, इसका क्या मतलब होता है? जो डोमेन डॉट कॉम रहती है तो डोमेन डॉट कॉम का मतलब है डॉट कमर्शियल, कॉम यानी कमर्शियल हो जाएगा। इसी प्रकार अन्य जो भी इंपॉर्टेंट डोमेन है जैसे कि डॉट ओ आर जी है तो ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगा, dot in India, dot net network, dot edu education है, डॉट गोव है तो ये गवर्नमेंट हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, सौभाग्य योजना किस मंत्रालय ने लॉन्च की है? तो सौभाग्य योजना है, ये भी योजना वाला मैंने pdf बताई थी आपको, उससे बाहर नहीं गया ये भी। तो सौभाग्य योजना है ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर हो जाएगा। तो जिन भी कैंडिडेट को पता है कि ये योजना प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना है तो डायरेक्टली वही टिक कर सकता था। इसकी घोषणा है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 25 सितंबर 2017 को दिल्ली से की है। सौभाग्य की फुल फॉर्म ये है प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, और जो कि स्पेशली 25 सितंबर 2017 को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर इसको लॉन्च किया गया था। और इसका उद्देश्य जिस भी घर में इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी तो लगभग 4 करोड़ परिवारों के लिए निःशुल्क विद्युत कनेक्शन उपलब्ध कराने का यहाँ पर लक्ष्य रखा गया था। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर सवाल नंबर 15, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई है? तो 1960 में हुई है बी आर ओ की स्थापना। और बी आर ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो न्यू दिल्ली में इसका मुख्यालय हो जाएगा। इसी प्रकार मैं बात करूँ national highways authority of India N H A I की स्थापना कब हुई है? तो 1955 में हुई है। एन एच ए आई का मोटो है not just roads building a nation, और ये भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण अधिनियम 1988 के तहत स्थापित किया गया है 1955 में। नेक्स्ट वन देखिए, who has the written the book the untouchable. तो अनटचेबल पुस्तक के लेखक हैं मुल्क राज आनंद है, ये पब्लिश हुई थी 1935 में। राज्यपाल पद का सर्जन किस आर्टिकल के तहत किया गया है? तो राज्यपाल पद का सर्जन है मतलब देश में प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, आर्टिकल 153 के तहत वर्णित है। बात करूं अन्य जो राज्यपाल की नियुक्ति जो राष्ट्रपति करते हैं वो आर्टिकल 155 है, और राज्यपाल हैं जो कि राज्य की कार्यपालिका की शक्ति उनके पास रहती है, आर्टिकल एक सौ चौवन में वर्णित है। आने वाले शिफ्ट के लिए आपको राष्ट्रपति का आर्टिकल पता होना चाहिए बावन, राष्ट्रपति का निर्वाचन चौवन हो जाएगा, उपराष्ट्रपति आर्टिकल तिरसठ, और राष्ट्रपति का जो महाभियोग लगाया जाता है वो यदि संविधान में अतिक्रमण कर लेता है, अपने पद का दुरुपयोग करता है, तो आर्टिकल इकसठ के तहत। अगला सवाल देखिएगा, किस रेशेदार, कौन सा फाइबर वाला फसल है, रेशेदार फसल है जिससे बैग, झोला इत्यादि सामान रखने के लिए बनाए जाते हैं, बैग वगैरह, तो ये जूट फाइबर से बनाए जाते हैं। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो ये उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाक युद्ध के दौरान भारत के उस समय प्रधानमंत्री श्री लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था जय जवान जय किसान का नारा। और इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा दिया गया है, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने दिया था। पोखरण परमाणु परीक्षण के बाद ये नारा दिया गया था। ऑक्सीजन का संयोजन या फिर बंधन किसके साथ अधिक होता है? तो ये हीमोग्लोबिन ऑप्शन में दिया गया था, हीमोग्लोबिन हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं हीमोग्लोबिन से भी ज़्यादा ऑक्सीजन के साथ जो बॉन्डिंग रहती है वो मायोग्लोबिन में रहती है, लेकिन ऑप्शन में हीमोग्लोबिन आपके था, ये करेक्ट हो जाएगा। द वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो एडम स्मिथ है द वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के ऑथर। अगला सवाल देखिएगा, what is the newest nuclear power plant, ये फिर सवाल रिपीट हुआ है। तो न्यूक्लियर पावर प्लांट तो सबसे अभी नया बना है, 2013 का लेटेस्ट है तमिलनाडु में, नाम है उसका कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है, मैं बता चुका हूँ। और सबसे ओल्डेस्ट है अप्सरा, ये रिएक्टर है सबसे ओल्डेस्ट अप्सरा हो जाएगा। आपको पूछा था पावर प्लांट का, तो ये ध्यान में रखना है। और एनटीपीसी में एक और सवाल आ चुका है कि इंडिया में टोटल कितने रिएक्टर हैं, तो टोटल 22 तो न्यूक्लियर रिएक्टर हैं और 7 न्यूक्लियर पावर प्लांट हो जाएगा। और उसमें से सबसे पुराना है पावर प्लांट में तो जो तारापुर वाला ये सबसे पुराना है, और बाकी सबसे नया है कुडनकुलम, और सबसे पुराना न्यूक्लियर रिएक्टर की बात करें तो वो अप्सरा हो जाएगा। आपको न्यूक्लियर पावर प्लांट का पूछा है तो ये कुडनकुलम करेक्ट है। और जो भी न्यूक्लियर पावर प्लांट में आपकी बात करूं तो तारापुर है सबसे पुराना, उन्नीस सौ उनहत्तर महाराष्ट्र में है। उसके बाद लेटेस्ट में आपकी कुडनकुलम, कुडनकुलम 2013 ये तमिलनाडु में है। बाकी ये भी आप देख सकते हो सारे कौन से स्थान पे है, आने वाले शिफ्ट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अरुंधति रॉय ने किस पुस्तक को, अरुंधति रॉय ये प्रथम पारी में आया है, सेम इसी टाइप से पूछ लिया, प्रथम पारी में पूछा गया था कि the God of small things है, या फिर भारत की एकमात्र महिला, प्रथम महिला कौन थी जिन्हें द बुकर प्राइज है वो दिया गया है। और उसमें मैंने बताया भी था the God of small things के लिए दिया गया। आज यहाँ पर पूछ लिया है सेकंड शिफ्ट में अरुंधति राय की किस पुस्तक को मैन बुकर प्राइज मिला है, तो उन्नीस सौ सत्तानवे को दिया गया था इस पुस्तक के लिए God of small things. Kajri लोक नृत्य शैली कहाँ प्रचलित है, तो कजरी जो गीत वगैरह है ये उत्तर प्रदेश का करेक्ट हो जाएगा। और मिल्क मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो वर्गीस कुरियन को कहा जाता है। और इनके जन्म दिवस पर 26 जनवरी को नेशनल मिल्क डे भी मनाया जाता है। तो ये व्हाइट रेवोल्यूशन श्वेत क्रांति हैं उनके जनक थे।
अगला सवाल देखिए, मानोरा फोर्ट जो दुर्ग है वो कहाँ पर है? तो ये पट्टूकोटई तमिलनाडु में है, मानोरा फोर्ट तमिलनाडु। सबसे अधिक कॉटन मिल कहाँ पर है? यदि आपके राज्य का पूछा है तो तमिलनाडु हो जाएगा। थोड़ा सा इस सवाल में डाउट भी है, कहीं कहीं महाराष्ट्र भी दिया है, तो आप कमेंट करके बता देना एग्जैक्ट क्या होने वाला है। सबसे अधिक कॉटन मिल है यहाँ पर तमिलनाडु होना चाहिए। और कपास उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? वो गुजरात हो जाएगा। प्रकाश का अपवर्तन किससे टकराने से होते हैं? ये सभी ऑप्शन थे, तो ऑप्टिकल डेंसिटी इसमें करेक्ट होना चाहिए। नेक्स्ट वन देखिएगा, एमनेस्टी इंटरनेशनल है, ये भी जो मैंने पचपन ऑर्गेनाइजेशन बताए हैं उसमें से पूछा गया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल है वो क्या कार्य करता है? तो एक तरीके से मानवाधिकार जो ऑप्शन में दिया गया था, मानवाधिकार के लिए लड़ना इसका प्रमुख कार्य हो जाएगा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ यूके में हुई थी, हेडक्वार्टर लंदन यूके में है। अगला सवाल देखिए कि किस कंप्यूटर पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया था? तो प्रथम जनरेशन वाले जो कंप्यूटर हैं उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ उनसठ है। देखिए इसकी डेट कहीं की अलग अलग मिल सकती है आपको। तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर छियालीस से उनसठ है। सेकेंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर का प्रयोग हुआ है, प्रथम में वैक्यूम ट्यूब का। तीसरी जो जनरेशन है उसमें आईसी का प्रयोग हुआ है, इंटीग्रेटेड सर्किट है, ये इंपॉर्टेंट हो जाती है तीसरी पीढ़ी। चौथी पीढ़ी है आपके माइक्रो प्रोसेसर है। पांचवी है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। स्थायी बंदोबस्त कृषि व्यवस्था किसके द्वारा लागू की गई थी? बहुत बार मैं बता चुका हूँ, एक्स्ट्रा फैक्ट्स ये भी आया है। सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी बंगाल वगैरह में स्थायी बंदोबस्त कृषि व्यवस्था। रेतवाड़ी कृषि व्यवस्था है, आने वाले शिफ्ट के लिए जरूर आएगा। अठारह सौ बीस में की थी थॉमस मुनरो ने। इजारेदारी प्रथा की थी सत्रह सौ बहत्तर में वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा। नेक्स्ट देखिए, रॉयल सोसाइटी फेलो चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला। तो ये रॉयल सोसाइटी फेलो एक तरीके से अवार्ड है, तो इनको जो इंग्लैंड की तरफ से दिया जाता है। तो रॉयल सोसाइटी फेलो चुनी जाने वाली प्रथम भारतीय महिला जिन्हें दो हज़ार उन्नीस में अवार्ड मिला है गगनदीप कांग हो जाएगी। और बाकी ओवरऑल महिला के अलावा भी बात करूं, प्रथम भारतीय कौन है जिन्हें फेलो ऑफ रॉयल सोसाइटी जो अवार्ड इंग्लैंड में दिया गया था, तो ये ब्रिटिश भारत में उस समय अठारह सौ इकतालीस में दिया गया था एडिसर को। नेक्स्ट देखिए सवाल नंबर तैंतीस है, भारत की पहली मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के द्वारा कब लॉन्च करने की योजना बनाई गई थी? इसमें दोस्तों एग्जैक्ट सवाल ये पूछा गया था कि ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर है जो इसरो के द्वारा ये कब स्थापित हुआ है, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर है, तो ये दो हज़ार उन्नीस को तीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को स्थापित हुआ है। और बाकी मैं बात करूं मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन है ये लॉन्च होगा दोस्तों जो गगनयान है ये दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करने की योजना बनाई गई है। और जो स्पेस क्राफ्ट है वो गगनयान है। और ये कौन से रॉकेट से लॉन्च होने वाला, तो G S L V mark three से लॉन्च होने वाला है। और बाकी जो Indian human space flight programme है इसकी शुरुआत तो दो हज़ार सात में हो गई थी और ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर है ये अब बना है दो हज़ार उन्नीस में जो आपके पूछा गया था। अगला सवाल देखिएगा, W W W is supported by, तो डब्ल्यू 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 है एक तरीके से इसमें कौन सा प्रोटोकॉल है, तो ये हो जाएगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल।
नेक्स्ट वन, गोली दर्पण के सेंटर पॉइंट को कहा क्या कहा जाता है? तो ये आपका गोली दर्पण है, इसका सेंटर पॉइंट है, ये हो सकता है आपके ध्रुव पूछा हो, केंद्र बिंदु गोली दर्पण का, तो ये पोल हो जाएगा ध्रुव। और बाकी गोली दर्पण का जो वक्रता केंद्र है ये वाला, तो ये जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है इसको बोला जाता है वक्रता केंद्र बोला जाता है। और प्रिंसिपल अक्ष जो ये गुजरती है वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच वाली रेखा। अगला सवाल, लैक्टिक एसिड में कितने कार्बन होते हैं? तो लैक्टिक एसिड है C three H six O three formula, तो तीन कार्बन हो जाएंगे। ग्लूकोज में कितने होते हैं? छः कार्बन। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर 2014 में महिलाओं के लिए एक हेल्पलाइन है, तो एग्जैक्ट सवाल क्या था आप कमेंट करके बताना। बाकी एक रीजनिंग से इस प्रकार पूछा गया है, जीभ, गला, नाक, माउथ है, तो ये माउथ के अंदर सारे आ जाने चाहिए, तो ये अलग हो सकता है। हरियाणा चंडीगढ़ है, तो ये भी काफ़ी इजी सवाल था। तो इस प्रकार प्रथम पारी में पूछे गए लगभग आपके सारे सवाल कवर हो चुके हैं। दो से तीन सवाल नहीं मिले हैं जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम था, कमेंट कर देना, मैं pdf में उसको इंक्लूड इंक्लूड कर दूंगा। तो चलिए अब कंटिन्यू कर लेते हैं। आज आपके प्रथम पारी में पूछे गए जीके के सवाल, वैसे इसका अलग वीडियो बना दिया था, जिन भी कैंडिडेट ने नहीं देखा तो देख सकते हो। यहाँ पर अपन ब्रीफली कवर कर देते हैं। प्रथम सेट में इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए, तो टेलीग्राम से जरूर जुड़ देना, बहुत सा वहाँ पर free of cost study material डाला हुआ है। देखिएगा प्रथम पारी का पहला सवाल, किस भारतीय को 2019 में मैक्सिको के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया जा चुका है? तो 2019 में प्रतिभा पाटिल को विदेशियों का दिया जाने वाला मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जिसका नाम है ऑर्डेन मैक्सिकाना डेल एग्विला एजटेका से सम्मानित किया जा चुका है प्रतिभा पाटिल को मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो विदेशियों को दिया जाता है, तो ये आपके पूछा गया था। और कल पूछा गया था क्रोएशिया का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार टोमिस्लाव के राजा का ग्रैंड ऑर्डर है, ये किसे दिया गया था 2019 में? तो ये रामनाथ कोविंद को दिया गया है। और अन्य इंपॉर्टेंट आने वाले शिफ्ट के लिए फैक्ट ये हो जाता है कि 2019 में पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज को स्पेन का प्रतिष्ठित award grand cross of the order of civil merit से सम्मानित किया गया था। और अन्य जो भी नरेंद्र मोदी जी को पुरस्कार मिल चुके हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो बहरीन का award the King Hamad order of the Renaissance 2019 में मोदी जी को मिला है। फिलिस्तीन का ग्रैंड कॉलर अवार्ड है 2018 नरेंद्र मोदी को। तो ये सभी आप pdf में देख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट विदेशी जो अवार्ड दिए गए हैं भारतीयों को। पहली भारतीय महिला जिसे मैन बुकर प्राइज मिला है, तो ये सेम सेकंड शिफ्ट में आया था। और अरुंधति रॉय को उन्नीस सौ सत्तानवे में मिला है the God of small things उनकी रचना के लिए। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर मतलब I N I C की स्थापना किस वर्ष हुई है? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी। और नीता वर्मा वर्तमान में इनकी डायरेक्टर जनरल है। पाक जल डमरू मध्य भारत को कौन से देश से अलग करता है? तो पाक जल संधि की बात करें तो भारत और श्रीलंका के मध्य ये पाक स्टेट हो जाएगी। और कौन सी खाड़ियों को करती है? तो पाक खाड़ी और मन्नार की खाड़ी को कनेक्ट करती है। बहरूपी गांधी पुस्तक के ऑथर कौन है? तो अनु बंदोपाध्याय इसका करेक्ट आंसर है। और बहरूपी गांधी है अनु बंदोपाध्याय है, लेकिन महात्मा गांधी जी की जो प्रमुख पुस्तकें हैं वो भी इंपॉर्टेंट हो जाती है आने वाले शिफ्ट के लिए।
एक तो ये पूछा जाता है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ पुस्तक किसके द्वारा लिखित है, तो महात्मा गांधी। बाकी ये पूछा जाता है हिंद स्वराज पुस्तक है महात्मा गांधी हैं, और ट्रस्ट इज गॉड है ये भी महात्मा गांधी की, ट्रस्टीशिप भी महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखित है। भारत का प्रथम नाभिकीय रिएक्टर है, पता नहीं बहुत सी शिफ्टों में ये रिपीट हो रहा, बार बार सेम सवाल आ रहा है, तो अप्सरा हो जाएगा आपका रिएक्टर है। और ये 1956 में भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के ट्रॉम्बे मुंबई परिसर में बना था ये रिएक्टर। और सबसे पहला जो ये तो रिएक्टर हो गया, पावर प्लांट कौन सा, तो तारापुर वाला। काकोरी कांड में कौन शामिल नहीं थे? भगत सिंह शामिल नहीं थे। और राजेंद्र लाहिड़ी ने, काकोरी कांड में हुआ क्या था कि राजेंद्र लाहिड़ी ने 9 अगस्त 1925 को एक ट्रेन आ रही थी जो लखनऊ जिले के काकोरी रेलवे स्टेशन से छूटी थी, 8 down Saharanpur Lucknow passenger train है, उसकी चेन को खींचा था राजेंद्र लाहिड़ी ने। और क्रांतिकारी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल के नेतृत्व में अन्य जो यहाँ पर क्रांतिकारी जैसे अशफाक उल्ला खां, पंडित चंद्रशेखर आजाद हैं और अन्य जो भी Hindustan Republican association, Hindustan Republican association के जितने भी सदस्य हैं उन्होंने मिलकर यहाँ पर इस ट्रेन को लूट लिया था। और अन्य सदस्य आप देख सकते हो कौन से थे, तो राम प्रसाद बिस्मिल थे, अशफाक उल्ला खान थे, राजेंद्र लाहिरी थे। तो ये सभी चंद्रशेखर आज़ाद है, चंद्र बख्शी हैं, केशव चक्रवर्ती हैं। तो ये सभी याद रख लेना, इसमें पूछा गया था कौन सा शामिल नहीं था, तो इसके अकॉर्डिंग आपको पता चल जाएगा। गुरु नानक का जन्म कब हुआ था? चौदह सौ उनहत्तर में गुरु नानक जी का जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था? राय भोई की तलवंडी, ननकाना साहिब, वर्तमान पाकिस्तान में है। और इनका जो मोक्ष है वो करतारपुर पाकिस्तान में हुआ है। सिखों के ये प्रथम गुरु हैं। अगला सवाल देखिए, सोलहवीं लोकसभा के स्पीकर कौन है? तो स्पीकर जो अभी तो सत्तरवीं हैं, 2014 में जो इलेक्शन हुए थे वो लोकसभा की बात हो रही है। स्पीकर उस समय Sumitra Mahajan, deputy speaker M Thambidurai थे। और सोलहवीं लोकसभा होगी। अब सत्तरों की बात करूं तो स्पीकर वर्तमान में ओम बिरला हैं और सदन के नेता हैं नरेंद्र मोदी। अगला सवाल देखिए, अजंता की गुफाएं कहाँ पर हैं? औरंगाबाद महाराष्ट्र में है अजंता एलोरा की गुफाएं। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट देखिएगा, अजंता की गुफाएं हैं ये किस धर्म से? बौद्ध धर्म से संबंधित है। यूनेस्को में कब शामिल हुई है? तो अजंता एलोरा दोनों की गुफाएं उन्नीस सौ तिरासी को यूनेस्को में शामिल की गई है। एलोरा की गुफाएं किस धर्म से हैं? तो इसमें तीनों धर्म जो हिंदू हो गया, बौद्ध हो गया और जैन धर्म, इनकी गुफाएं स्थित है वहां पर। और राष्ट्रकूट के वंश, जो राष्ट्रकूट वंश है उनके शासकों के द्वारा ये बनाई गई है एलोरा गुफा। बहुत बार एग्जाम ये सवाल आता है। और यहाँ पर बारह बौद्ध गुफाएं, सत्रह हिंदू, पांच जैन गुफाएं हैं। और मेरी बात करूँ उन्नीस सौ तिरासी में ये यूनेस्को में शामिल हुई हैं। और एक महाराष्ट्र में कौन सी है? एलिफेंटा की गुफा, ये भी यूनेस्को में सम्मिलित है। इसका अन्य नाम घारापुरी गुफाएं हैं। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? राजस्थान अलवर जिले में हो जाएगा। द एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना है वो विलियम जोन्स ने कहाँ कब की थी? तो 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को की थी। कोलकाता पश्चिम बंगाल में की थी, विलियम जोन्स के द्वारा की गई थी। और कोलकाता स्थित फोर्ट विलियम में ये स्थापना की गई थी। तो फोर्ट विलियम कहाँ पर है? कोलकाता में है। किस नदी के किनारे है? हुगली नदी के किनारे। अगला सवाल देखिएगा, मोपला विद्रोह कब हुआ था? 1921 में हुआ था। मोपला 1921, इसका अन्य नाम मालाबार विद्रोह है और ये केरल में हुआ था। केरल के मोपला मुसलमान जो स्थानीय जमींदार थे उनके द्वारा ब्रिटेनियों के विरुद्ध 1921 में हुआ था। एक मोपला उपन्यास भी है जिनके लेखक हैं दामोदर सावरकर, वीर सावरकर। हम्पी किस हेरिटेज साइट में शामिल है? तो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में उन्नीस सौ छियासी में शामिल किया गया था। हम्पी कर्नाटक जो चौदहवीं शताब्दी में विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी और तुंगभद्रा नदी के पास स्थित है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, टीसीएस कंपनी के द्वारा एसएससी में पूछा हुआ सवाल है। और विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हम्पी की हरिहर बुक्का। डब्ल्यू थ्री सी मतलब तीन डब्ल्यू और सी हो जाएगा world wide web consortium, W three C की फुल फॉर्म। विश्व व्यापार संगठन है, इसका स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी और मेंबरशिप एक सौ चौंसठ वर्तमान में है। रोबर्टो अजवेदो। आपको कमेंट करके बताना है डब्ल्यू टी ओ का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, उसका मुख्यालय, ताकि पता चल जाए कितने कैंडिडेट है वो कंटिन्यू वीडियो देख रहे हैं। यहाँ से विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है जरूर कमेंट करना। अगला सवाल देखिएगा, एम आर टी पी एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर की फुल फॉर्म पूछी है तो monopolies and restrictive trade practices act है, ये एम आर टी पी एक्ट है जो कि दत्त समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ उनहत्तर में लागू हुआ था। इसके बाद इसको निरस्त किया गया। वर्तमान में इसके स्थान पर प्रतिस्पर्धा अधिनियम दो हज़ार दो है। भारत पर नादिर शाह का आक्रमण कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ उनतालीस, सॉरी, सत्रह सौ उनतालीस में हुआ था नादिर शाह का भारत पर आक्रमण है। और ये किन के मध्य हुआ? युद्ध हुआ था जिसका नाम है करनाल का युद्ध, जो कि नादिर शाह और मुहम्मद मुगल शासक थे उस समय मुहम्मद शाह के मध्य हुआ है। तीन घंटे युद्ध चला था। नादिर शाह ने मुगलों को पराजित कर दिया था मोहम्मद शाह को। और नादिर शाह को दोस्तों ईरान का नेपोलियन भी बोला जाता है। अगला सवाल, ग्राम पंचायत चुनाव के लिए जो सरपंच वगैरह के चुनाव होते हैं, उम्मीदवार की न्यूनतम आयु सभी को पता होना चाहिए इक्कीस वर्ष होती है। लोकसभा सदस्य की न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष, एमएलए हैं जो भी विधानसभा के पच्चीस वर्ष, इनकी राज्यसभा सदस्य तीस वर्ष, राज्यपाल राष्ट्रपति की पैंतीस वर्ष। चुनाव आयोग ने राजनीतिक दलों के लिए चुनाव घोषणा पत्र जो मैनिफेस्टो है वो चुनाव से कितने समय पहले घोषणा पत्र जारी करना अनिवार्य कर दिया गया है? तो चुनाव से 48 घंटे पहले। और धारा 126 के मुताबिक मतदान से 48 घंटे पहले प्रचार पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। मतलब मतदान से 48 घंटे पहले आप घोषणा पत्र जारी नहीं कर सकते हो, उससे पहले ही करना पड़ेगा। 48 घंटे में, मतदान से 48 घंटा होता है जो बीच में, वहां पर नहीं कर सकते, उससे पहले जारी करना अनिवार्य है। अगला सवाल देखिए, जल संरक्षण हेतु जल क्रांति वर्ष कौन से वर्ष को मनाया गया है? दो हज़ार पंद्रह सोलह में ये मनाया गया था। नेक्स्ट में देखिए यहाँ पर कोणार्क का जो सन टेम्पल सूर्य मंदिर है पुरी, पुरी उड़ीसा में है। कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा में हो जाएगा और ये सूर्य देव को समर्पित मंदिर है। और निर्माण किसने कराया इसका? तो नरसिंह देव प्रथम ने इसका निर्माण कराया था बारह सौ पचास ईस्वी में। नेक्स्ट में देखिए, किस जैव रासायनिक प्रक्रिया के दौरान शर्करा है जो शुगर है वो एल्कोहल में कन्वर्ट हो जाती है, तो ये किण्वन कहलाता है, फर्मेंटेशन हो जाएगा इसका alcoholic. Study of animal behaviour को कहा क्या कहा जाता है? तो जानवरों का व्यवहार का अध्ययन करना है, ये इथोलॉजी कहलाता है। और मानव व्यवहार का अध्ययन है वो साइकोलॉजी हो जाएगा। समुद्र का सबसे गहरा स्थान चैलेंजर डीप कहाँ पर है? तो ये डीप वाला स्थान है दोस्तों मरियाना द्वीप समूह के पास, मरियाना ट्रेंच के दक्षिण छोर पर है। इसकी डेप्थ जो है वो गहराई दस हजार नौ सौ दो से दस हजार नौ सौ उनतीस मीटर हो जाएगी, जो चैलेंजर डीप है। कहाँ पर ये? मरियाना ट्रेंच में।
ऑपरेटिंग सिस्टम की एक परिभाषा पूछी थी, तो परिभाषा दी गई थी, आपको आंसर बताना था वो ऑपरेटिंग सिस्टम हो जाएगा जो यूजर्स और कंप्यूटर सिस्टम के मध्य मध्यस्थ का काम करते हैं। यूजर कंप्यूटर के जो प्रोसेस करेगा, यूजर इनपुट देगा और कंप्यूटर प्रोसेस करेगा, वो ऑपरेटिंग सिस्टम करता है और फिर अपन को आउटपुट देगा। तो ये सॉफ्टवेयर प्रोग्राम तथा हार्डवेयर का भी संचालन किया जाता है। आधुनिक मरकरी थर्मोमीटर है, ये किन के द्वारा आविष्कार किया गया था? तो डैनियल फॉरेनहाइट ने किया था। सबसे पहले उन्होंने एल्कोहल का यूज़ किया और फिर 1714 में उन्होंने मरकरी थर्मोमीटर को उसी पैमाने पर विकसित किया था। कोई भी बिल अधिनियम बनने के लिए अंतिम चरण वो राष्ट्रपति की मुहर हो जाएगी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर plants with hidden reproductive organ are called as, तो छिपे हुए प्रजनन अंग वाले पौधों को ये स्पेशली क्रिप्टोगैम होते हैं, जो पादप के प्रकार होते हैं उसमें फेनरोगैम और क्रिप्टोगैम्स हैं, यानी अपुष्पोद्भिद और पुष्पोद्भिद। और इसमें आपके पूछा था पुष्पोद्भिद की बात करूं तो ये आपके हो जाते हैं एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म हो जाते हैं। और अपुष्पोद्भिद हैं जो क्रिप्टोगैम है, इसमें हिडन रिप्रोडक्टिव होता है ऑर्गन, तो थेलोपाइट, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट है। इनके पौधों का जो भी एग्जाम्पल था उसमें ऑप्शन में दिया हुआ वो आपको करेक्ट करना था, इसके अंदर हिडन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है। अगला सवाल, राष्ट्रीय राजमार्ग एक नेशनल वाटरवे वन की लंबाई कितनी है? तो ये हो जाएगी आपकी 1620 किलोमीटर इसकी लंबाई है, जो कि कहाँ से कहाँ तक जाता है? तो ये प्रयागराज से हल्दिया के मध्य बहता है। गंगा, भागीरथी, हुगली नदी इनमें शामिल है। यूपी, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल से। नेशनल वाटरवे की टोटल लंबाई बीस हज़ार दो सौ पचहत्तर है और टोटल 111 भारत में नेशनल वाटरवे हैं। फिर मैं बात करूँ नेशनल वाटरवे टू की, तो सदिया से धुबरी के मध्य ब्रह्मपुत्र नदी से होता हुआ असम में बहता है, आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है। नेशनल वाटरवे थ्री कहाँ से गुजरता है? कोलम कोझिकोड केरला से 205 किलोमीटर इसकी हो जाएगी टोटल दूरी। न्यूक्लियर रिएक्टर पावर प्लांट का क्या दोष है? तो ड्रॉबैक क्या है न्यूक्लियर रिएक्टर वगैरह जो भी है, तो उसकी एक तो स्टोरेज है और इसका डिस्पोजल जो निष्कासन होता है उसमें समस्या आती है। छोटी आंत में अंगुली नुमा संरचना है, एग्जाम में आता रहता है ये सवाल, अंकुर विली कहलाती है। इनमें से कौन सा देश पहले यू डबल एस आर का भाग नहीं था? नहीं के केस में यहाँ पर फिनलैंड हो जाएगा, बाकी जॉर्जिया, मोल्डोवा है। ये भाग मैं बता देता हूँ यू एस एस आर यानी Union of Soviet Socialist Republics, इनके भाग Moldova, Estonia, Latvia, Lithuania, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan है, यूक्रेन, जॉर्जिया जो ऑप्शन में था और मेलोदो भी था, और उज्बेकिस्तान, रशिया, अर्मेनिया, अजरबैजान और तुर्कमेनिस्तान इसकी देश हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा, एम एस एक्सेल में बिना कॉपी किए करंट सेल से डाटा को राइट सेल में पेस्ट करने के लिए क्या कमांड काम में होगा? शॉर्टकट की पूछी थी, तो ये आपकी सीट हो जाएगी। और इसमें जो भी, जैसे कि इसमें कोई भी डाटा एक्स वाई जेड है उसको आपको एज इट इज राइट वाली सेल में पेस्ट करना है, कॉपी नहीं करना, तो आप कंट्रोल प्लस आर कर देंगे, वो राइट वाली सेल में चला जाएगा। और नीचे लेके आना आपको अप टू डाउन पेस्ट करना है तो कंट्रोल प्लस डी करेंगे, D down R right side में। अगला सवाल देखिएगा, जॉर्ज पंचम के भारत आगमन पर इंडो सारासेनिक शैली में किस स्मारक का निर्माण कराया गया था?
तो ये भी रिपीट हुआ कल वाले से, तो ये हो जाएगा गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कराया गया था जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी के आगमन पर 1911 में। 2019 नव वर्ष के दिन विद्यार्थियों के साथ संवाद की कार्यक्रम किसने चलाया था? तो इसरो के द्वारा ये 1 जनवरी 2019 को चलाया गया था। अगला सवाल देखिए, जब सरकार अपने कुल स्टॉक के 50% से कम सार्वजनिक जो पब्लिक सेक्टर के स्टॉक बेच देती है सरकार, तो वो कहलाता है डिसइन्वेस्टमेंट, विनिवेश कहलाता है। और दक्षिण गंगोत्री पर डेटा कलेक्ट करने हेतु क्या भेजा गया था? तो इसमें ऑप्शन में नहीं मिले हैं एग्जैक्ट, थोड़ा इसमें लैंग्वेज चेंज थी, जिन भी कैंडिडेट ने एग्जाम दिया है कमेंट करके बता देना। दक्षिण गंगोत्री कहाँ पर है? अंटार्कटिका में ये एक भारत का पहला स्टेशन कायम किया गया था उन्नीस सौ चौरासी में। उसके बाद नवासी में मैत्री नाम का एक रिसर्च स्टेशन स्थापित हुआ था और फिर जुलाई 2008 में हिमाद्री हुआ है। और तीसरा जो अनुसंधान केंद्र है वो भारती नामक है, 2012 में हुआ है। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, ये आपके रीजनिंग से पूछा गया था, विषम कौन सा है? तो रांची, भोपाल, पंजाब राज्य, बाकी अलग आपकी हो जाएगी सिटी। तो इस प्रकार टोटल आज आपके 12 जनवरी के प्रथम प्लस द्वितीय पारी में पूछे गए लगभग सारे सवाल कवर हो चुके हैं। जो भी सवाल 2-3 सवाल है जो मिस हैं, जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम था कमेंट करके बता देना, और आपके कितने सवाल करेक्ट हो रहे हैं, कितने अटैम्प्ट किए हैं वो भी बता देना, और एग्जाम देते समय कोई समस्या आई हो आपकी एंट्री वगैरह में तो वो भी बता देना, ताकि आने वाले शिफ्ट में जिन भी कैंडिडेट एग्जाम है। और एक कैंडिडेट ने कमेंट करके पूछा था कि उनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो चेंज है एडमिट कार्ड में, और जो फॉर्म फिल किया उसमें अलग है और अभी जो आधार वगैरह में अलग है, तो उसमें क्या इश्यूज आता है जिन भी कैंडिडेट को ये समस्या आई है, तो क्या सॉल्यूशन था आप कमेंट करके बता देना। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।